हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल पर्पल क्रियेशन्स प्रीज सब्सक्राइब आर चैनल एंड डोंट फर्गेट तो हिट बेल आइकन हेलो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं एक लेडी सॉक्स लेके आई हूं इसे मैंने तीन कलर में बनाया है इस तरीके से इसकी अपर पार्ट में विए पैटन डालन डिजाइन और इसके लूआBlue में दोनों तरफ मैंने ते इसे डिजाइन डाला है ऊकर या देखें और इसको मैंने ग्यारा में किसोलाई है बना है और फोर प्लाई की वूल यूज की ए औ यह पांच नंबर और इसको छे नंबर में पहना जा सकता है और मैंने इसे यहां से start किया है चलिए start करते हैं इसे लिए कि इसके लिए मैंने 12 डाले सबसे पहले देखिए है यह यह मैं बारा फंदे डाल लिए और इसको हम मैं बुल लेती हूं झाल 11 और ये 12 एक मैंने राइट साइड से रोव बुल लिया एक रॉंग साइड से बुनूंगे ये देखे एक रोव मैंने दोनों तरफ से बुन लिया अब इसके बाद हम दोनों तरफ से एक एक फंदा बढ़ाएंगे और राइट साइड से ही बढ़ाएंगे देखे इस दरीके से ये दो फंदे मैंने बुन लिये इसके बाद मैं एक फंदा यहां बढ़ा देती हूं राइट साइड से ही दोनों तरफ फंदे बढ़ाएंगे अब यह देखे लास्ट में दो फंदे रहे तो इससे पहले में एक फंदा यहां बढ़ा देती हूं अब दोनों तरफ से एक एक फंदा बढ़ गया है यह राइट साइड है मैं राइट साइड से बूल लेती हूं राइट से पूरा बूलनों कोई फंदा नहीं बढ़ेगा इस तरी किसे यह देखें है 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 अब देखें राइट साइड पे आ गई हूं तो राइट साइड पे फिर एक फंदा बढ़ जाएगा दोनों दरब से एक एक फंदा बढ़ जाएगा इसके बाद फिर हमने एक फंदा बढ़ा दिया इसके बाद इन फंदों को बुन लिया और लास्ट में जब दो फंदे रह जाते हैं तो उससे पहले एक फंदा हम बढ़ा देंगे यह देखिए दो रहे गे हैं अब मैंने एक फंदा और बढ़ा दिया यह है दोनों तरफ से एक एक फंदा बढ़ गया अब हमें यह फंदे तब तक बढ़ाने जब तक टोटल 28 फंदे ना हो जाएं दोनों तरफ से सीधी तरफ से एक एक फंदा बढ़ाना या एधर कि पढ़ेगा एधर बढ़ेगा तो जब तक 28 फंदे ना हो जाएं तब तक हमें वरा ना हुसके बाद हमें फंदे अभराना रोग देना तो मैं आथाइज फंदे तक बढ़ा कि आपको दिखाती ऑ यह देखिए मैंने दोनों तरफ से एक एक फंदा बढ़ाते हुए यह टोटर 28 फंदे कर लिए है यह 28 फंदे हैं अब इसके बाद मैं यह पैटन बनाती हूं उसका देखिए इस तरीके से चार फंदे मैंने ग्रीन कलर के बुन लिये और इसके बाद मैं यालो कलर से बनाऊंगी एक और यह दो इसको मैं पहले इसको टाइट कर लेती हुए ज़रा दो पीले से बनाए फिर एक मैंने एक ग्रीन से बनाऊंगे डार्क ग्रीन है फिर दो पीले से यह किसका मॉडल इदर बन जाएगा फिर बीच में हम तीन ग्रीन कलर के बनाएंगे एक दो और यह तीन उसके बाद फिर हम यह दो पीले एक ग्रीन और फिर दो यालो यह बीच का मॉडल बन जाएगा और बीच में फिर हम तीन ग्रीन कलर से बना लेंगे एक दो तीन इसके बाद फिर हम यही दो पीले दो एक ग्रीन और दो पीले एक और यह दो हम पीले बनाके यह देखें इस तरीके से फिर्स डो इस पैटर्न की ऐसे बननी है दो पीले एक ग्रीन दो पीले ऐसे और बाकी यह तीन फंदे हमें ग्रीन कलर से बन लेते हैं एक दो और यह तीन यह राइट साइड बननाओगे राइट साइड से हम पहला फंदा बगर दोस उतार लेते हैं और एक दो और तीन इस पीले को मैं ग्रीन से बन लोगे और यह एक दो तीन यह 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 यलो बन जाएंगे तीन येलो बना लूँगी एक दो तीन और बाकी ये येलो है इसे ग्रीन बना लूँगी तो जो हमने पहले तीन बनाए थे ग्रीन अब वो पाँच हो जाएंगे ये बीच में पाँच बना लिया अब फिर तीन येलो एक दो तीन फिर पाँच ग्रीन तीन येलो एक दो तीन बाकी फंदे क्रीन से मुनेंगे एक दो तीन चार और ये पाँच ये देखिए इस तरीके से ये एक रॉंग साइट की मैंने ये रोग कम्प्लीट कर लिया ये देखिए रॉंग साइट की ये रोग कम्प्लीट कर लिया मैंने अब राइट साइट पे फिर मैं आगई इसके राइट साइट पे फिर इसी तरीके से यही दो पीले एक ग्रीन और दो पीले यही बनेंगे अब देखिए मैं बदाती है आपको ये फिर अब इसको येलो बना देते हैं दो येलो और बीच का ग्रीन और फिर दो येलो ये देखें से तरह किसे एक दो तीन बार ये ऐसे बनेंगे दो येलो और एक ग्रीन दो और दो बार ये बनेंगे तीन जो बनते बीच के मैं बताती है आपको ये देखें आप दो ये येलो एक ग्रीन दो येलो तीन बीच के ग्रीन बनेंगे एक दो तीन फिर इसी तरह के से दो येलो एक ग्रीन और दो येलो पीच में तीन हम ग्रीन बना लेंगे फिर दो येलो एक दो एक ग्रीन बीच का और दो येलो एक दो इस तरीके से ये राइट साइड की रोप होगे कम्प्लीट बाकी फंदे हम इने ग्रीन बूलेंगे अब मैं रॉंक साइड पे हूँ रॉंक साइड पे फिर वो ही बीच के तीन येलो हो जाएंगे ऐसे एक दो तीन ये चार ये जो है ये ग्रीन हो जाएगा और ये बीच के तीन येलो हो जाएंगे एक दो और ये तीन ये तीन हो गए अब ये पांच फंदे भी ग्रीन हो जाएंगे एक दो तीन को हम आगे कर देते हैं इस देने उन को और ये दो फंदे और बना दें तो बीच के ये पांच फंदे हम ग्रीन बना पाच फंदे मैंने ग्रीन बना लिए अब इसके बाद तीन फंदे यलो बनेंगे तीन ये देखे फिर पाच फंदे ग्रीन एक दो तीन चार और ये पाच फिर तीन फंदे हम यलो के बनाएंगे एक दो तीन और ये बाद की फंदे हम ग्रीन से बना लिएंगे एक दो तीन चार पाच ये रॉंग साइड की रोग कम्प्लीट हो गई है अब राइट साइड के हम फिर एक बार हम ये दो पीले एक ग्रीन दो पीले ऐसे बनना है अब इस ग्रीन को हम येलो बना लेंगे तो दो येलो बीच का ग्रीन और दो येलो ये देखें इस तरीके से ये पूरा हो गए ये वाला येलो गलर का अब मैं आपको ये और बादाती में आगे तीन बीच के ग्रीन फिर दो येलो एक दो बीच का ग्रीन और फिर दो येलो फिर ये तीन ग्रीन एक दो तीन उसके बाद फिर दो येलो बीच का ग्रीन और दो येलो बाकि हम ग्रीन कलर से ये तीनों फंदे बुन लेंगे ये देखिए ये येलो कलर का इतना बने गाई ये वर्क खतम हो गया इसके बाद हम वाइट कलर से शुरू करेंगे अब रॉंग साइट से मैं वाइट कलर से बनाऊंगी देखिए इस तरीके से अब वाइट कलर से हमें ये वाला वाइट बनाना ये वाला वाइट बनाना है बीच में ग्रीन और ये वाइट अब देखिए मैं बताती कैसे इसको मैं कट कर देखिए इसको मैं कट कर देखिए तो परशानी नहीं होगी झार कर देखिए बना प्राट कर देखिए पहले मैं इसको वाइट कलर से एक फंदा बूनूंगी फिर एक ग्रीन कलर से इन फंदों को मैं अब इसको लॉक कर दूँगी जड़ा एक ग्रीन कलर से और फिर अब ये दो फंदे वाइट से एक और दो मैं इनको पहले फंदों को अच्छी तरह से इनको पहले टाइट कर दो अब ये देखें तीन फंदे ये अब ये ग्रीन कलर से ओजाएगे एक दो तीन फिर इसी तरह दो वाइट एक और यह दो दो वाइट बनाए फिर बीच का हमने ग्रीन बनाया है इसको हाइट करती जाती में आगे ऐसे बीच का ग्रीन फिर दो वाइट एक और दो यह देखें दो वाइट एक ग्रीन दो वाइट अब यह तीन हम बना देंगे ग्रीन एक दो तीन फिर इसी तरह हम दो वाइट और एक ग्रीन दो वाइट बीच का ग्रीन और फिर दो वाइट एक और यह दो फिर तीन हमारे यह बीच के ग्रीन आ देंगे एक दो तीन फिर दो वाइट एक ग्रीन दो वाइट यह देखें रॉंक साइट की यह वाइट कलर की पहली रोग कप्लीट हो गई अब हम राइट साइट से जैसे कि हमने यहां बनाय हुई एक बार हम दो वाइट और एक ग्रीन दो वाइट बनाएंगे इसके बाद हम तीन बीच के वाइट बना देंगे तो देखें मैं बताती है आपको यह हम बनाएंगे ग्रीन एक और यह बीच के तीन हम वाइट बनाएंगे एक दो तीन अब हमारे ग्रीन से बनाने एक दो यह देखें पांच बन गए अब यह तीन हम फंदे वाइट से बन जाएंगे एक दो तीन फिर पांच पंदे हमारे ग्रीन एक दो तीन एक और दो एक दो तीन एक दो तीन एक दो तीन चार पांच और यह तीन फंदे वाइट से एक दो तीन यह देखेंगे वाइट कलर का यह होगा इसी तरह यह वाइट कलर भी अब दो वाइट और एक ग्रीन अब यह देखें इस तरीके से बनेगा यह मैं वाइट ही बनाऊंगे इसको बीच का ग्रीन और दो वाइट एक दो यह बीच के तीन ग्रीन एक दो तीन फिर दो वाइट एक दो वीच का ग्रीन और फिर दो वाइट एक और दो फिर तीन ग्रीन एक दो वीच का ग्रीन और दो वाइट एक दो वाइट एक दो वाइट एक दो वीच का ग्रीन और दो वाइट यह रॉंग साइट की रोग कंप्लीट हो जाएगी यह रॉंग साइट की रोग कंप्लीट हो गई और राइट साइट पर इसी तरह हमें बनाना है बीच के तीन और गें यह हो जाएंगे पांच हो जाएंगे तो देखें यह बीच के तीन वाइट हो जाएंगे यह तीन वाइट हो जाएंगे एक दो तीन यह पांच पंदे फिर ग्रीन हो जाएंगे एक दो तीन चार और पांच फिर तीन वाइट एक दो तीन फिर पांच ग्रीन एक दो तीन चार और पांच फिर तीन वाइट एक दो तीन फिर पांच एक दो तीन चार और पांच फिर यह तीन वाइट हो जाएंगे एक दो ति है किस तरी alligator आगे बढ़ता प्यविद्ध आर्ग तरी दान निकर्शले चाहिआ यह पार और रॉर्ट prevention भार इसती यह आप इसी तरीचे से आगे बढ़ता जाएगा यह server's ez क backlash को प्यव доллар को है वायव फाल है है only a q multip疜 जान साइब आप अलगो एक, दो, इसके बाद तीन ग्रीन, एक, दो, तीन, फिर दो, दो वाइट, बीच में ग्रीन, फिर दो वाइट, एक, दो, फिर तीन ग्रीन, एक, दो, तीन, फिर दो वाइट, बीच का ग्रीन, और दो वाइट, फिर तीन ग्रीन हो जाएंगे, एक, दो, तीन, फिर दो वाइट, एक, दो, बीच का ग्रीन, और दो वाइट यह देखिए दोनों कलगा पैटर्न कम्प्लीट हो गया है इसी तरह यह पैटर्न आगे बढ़ता जाएगा यह देखिए इस तरीके से येलो वाइट येलो वाइट येलो वाइट येलो तीन बार तो येलो बनेंगे दो बर वाइट से इतना ही यह सही आएगा पांच नंबर के साइज के लिए तो यह मैंसे इतना complete करके मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिए इसका upper part complete हो गया है एक, दो, तीन मैंने yellow से बनाए हैं और दो white से अब इसके बाद मैं इसके partition करूँगी यह देखिए इस तरीके से 14 फंदे यहां रखूँगी, 14 फंदे यहां रखूँगी और इसकी 15 लाइने बनाऊंगी, total 30 रोज हो जाएंगी यह इस तरीके से यह देखिए यह, 15 लाइने बनाए हूँगी यह, और total 30 रोज हो जाएंगी तो मैं इस आपको दिखाती हूँ कैसे बनाना है अब हमारे पास total 28 फंदे हैं तो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा तेरा फंदे बुनने के बाद, यह 14 फंदे को हम twist कर लेंगे, इस तरीके से, ऐसे यह 14 फंदा हमारा यह हो गया तो देखिए, एक, दो, तीन, चार, छे, साथ, 14 फंदे यहां है, और 14 फंदे अब यहां हो गए अब मैं इस वाले पार्ट को ही बुनूँगी, इस वाले पार्ट को बाद में बुनूँगी, पहले मैं इस वाले पार्ट को complete कर लूँ, तो यह देखिए, अब मैं साथ फंदे तो बनाऊंगी इधर border के लिए, एक, दो, तो उल्टी तरफ से सीधा बनूँगी, एक, तीन, चार, पांच, छे, और साथ, और यह साथ फंदें जो यह उल्टे बुन जाएंगे, उल्टी सिलाई पर, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और साथ, यह साथ फंदें उल्टी सिलाई पर मैं ने उल्टे बुन लिए हैं, अब इसके बाद राइट साइड पे य जाएंगे देखें एक दो तीन चार पांच जे साथ चौदा फंदी हमें ने बुल लिए अब मैं इसे ही टन कर लेती हूं और पहले साथ फंदे में सीधे बुलूँगी रॉंग साइट से एक दो तीन चार पांच छे साथ और बागी साथ फंदे उल्टे बुलूँगी अब राइट साइट पे हम साथ चौदा फंदे पूरे सीधे बुल लेंगे कि देखे इस तरीके से ये बनते जाएंगे यहां देखिए यहां वैंने दो लाइने बनेred एक और दो इस तरीक से दिखाई देगा डार कलर है तोड़ा अब मुझे तेरा लाइने और यह हो और तेरा लाइने और 26 में तो बना नहीं है तो मैं पूरी 15 लाइने बनाके यह आपको दिखाती बहुत हुँ कि दो कलर है थोड़ा कम दिखाई देता है इस तरीके से देखिए दो लाइने तो बन चुकी है इसकी एक और दो तो मैं तेरा लाइने और बनाके फिर आपको यह वाला पॉर्शन दिखाती हूं कि इस साइड का मैंने देखिए पॉर्शन कंप्लीट कर लिया है पंद्रा लाइने बनाई है और फंदो को मैंने इसमें पिन में उतार दिया है अब मैं साइड का पॉर्शन मनाओंगी इस तरीके से यह सीधी तर्फ से तो मैं पूरे फंदे सीधे बुन लेती हूं कि इसको धागे को भांग लेती है इसमें कि इसको मैं आगे ऐसे हाइड करती है तुछा सब कि लेती है तुछ मैं सर्ता है कि नगया मैं रिर से एं पनल णको खिर कर लिए अब यह देखिए रोंग साइट से तो रोंग साइट से मैं तो उल्टे बुंती फंदे कर चार वाज चे साथ नथे में उल्टे बुनूंगी और बाकी ये साथ बंदे फंद जो इस तरीके से ये लाइने बनेंगी इसे मैं सिधा मुझती हूं दो, तीन, चार, पांच, छे और ये साथ, ये साथ फंदे मैंने सीधे बुन लिये, अब इसके बाद राइट साइड पर पूरे संफंदे सीधे आएंगे साथ, बुटनी आए दैना आएंदे ले खांफंदे, वेसे क्टड़ा है। कि यह रो मैंने पूरी सीधी बुन लिया और फिर रॉंग साइट से में साथ फंदे तो उल्टे बुनूँगे और साथ फंदे सीधे साथ फंदे बॉर्डर के सीधे बुनूँगे कि इस तरीक से यह लाइने बनती जाएंगी एक एक है दो दो लाइने बन गई लाइने और यह थोड़ा जाए थोड़ा दिखाई देने में थोड़ी परिशान academically देखे दो थोलाइन है और इसी तरह मुझे कह hollow जैसे मैंने 15 लाइन बनाई हुए यह ऐसे ही 15 लाइन में यह यह मनें कि 15 डबल हो जाएं रोज तो thumbs stops ुनोज अब ये दो बना ली है मैंने 13 लाइने और बनानी है यह राइट साइड है राइट साइड पूरे फंदे सीधे बूनेंगे अब मैं इसकी पूरी 15 लाइने बनाके फिर आपको दिखाती हूं कि दो लाइने बन चुकी है एक और दो कि यह देखिए दोनों तरफ की 15 लाइने हो गई है दोनों तरफ के इनको फंदों को मैंने पिन में डाल दिया है अब इसके बाद यहां से स्टार्ट करूंगे यह वारा जैसे बारा फंदे मैंने यहां से स्टार्ट किया था तो अब मैं यहां बारा ही फंदे उठाओंगी तो इस तरीके से देखिए और विल्ट कैसे बारा फंदे यहां से में उठा लेती हूं कैसे बारा थे प्यूल से बारा लेती है के पार ऑनके यह यहां से कैसे भीछ अवाल बील состо है मैं से सब्ख़एएवा कैसे बारा फ्सस्ता र्श्ता शया में 2 मैं ऐस से रहती है तो कि रूवık . चर पांच चे साथ आठ नो दस ग्यारा और ये बारा ये देखिए ये बारा फंद यहां से मैं उठा लिए और मैं इने बुन लेती हूं ये रॉंग साइड है रॉंग साइड से बुन लेती हूं है उल्टा बुन दी हूं ग्यारा और ये बारा ये रॉंग साइड से मैं बारा फंद बुलनी है अब ये देखिए हाएं कि यहां से इसको कट कर देते हैं अब मैं दोनों साइट से एक-एक फंदा उठाओंगी यहां तक दोनों साइट से एक-एक फंदा उठाओंगी यहां तक तो देखिए पहला फंदा मैं यहां से उठाती हूं इदर से यह वाला पहला फंदा उठाती हुआ है और इन बारा फंदों को मैं बूल लेती हूं अब यह देखें एक पंदा में यहां से उठाती हूं इदर से यह वाला मैं इसको बूल लो एक फंदा उठा लेती हूं यहां से अब यहां से फंदा उठा के साइड से मैं इनको बूल लेती हूं कि दोनों तरफ से एक फंदा उठाती जाओंगी और जब तक मेरे 28 फंदे ना हो जाएं तब तक मैं दोनों तरफ से एक फंदा उठाओंगी अब यह देखिए यहां से मैं फंदा उठा लेती हूं यह देखिए यहां से फंदा उठाया हुआ है अब इसके बाद यहां से यह वाला अब इन्हें बूल लेती हूं मैं सीधी तरफ से तो टोटल मुझे 28 फंदे करने हैं इसके बाद फंदे उठाना मैं बंद कर दूंगी अब यह देखिए यहां से मैं फंदा उठा लेती हूं यह देखिए इस तरीके से यह आगे बनता जाएगा अब मैं दोनों तरफ से फंदे उठाते हुए 28 फंदे कर लूँगी यहां तक मुझे 28 फंदे करने है इसके बाद यह वाला पैटन नीचे भी मैं डालूँगी तो मैं आपको बताती हूं पहले 28 फंदे मैं बना लूँ उसको इस तरीके से यह देखिए यहां से यह बनते ज हो गए दोनों तरफ से उठाते हुए दोनों तरफ से मैंने उठाएं और 28 फंदे हो चुके हैं अब मैं उठाना बंद करूंगी और यह वाला पैटन डालेगा यह जैसे कि मैंने यहां डाला है बिल्कुल यह से ही मैं यहां डालती हूं तो मैं आप बदा देती फिर उसी बिल्कुल सेम इसी तरह यह बनना ना थी पीछे भी बनना है नीचे सौरे नीचे बाटम पर तो मैं आपको यह लो का बदा देती हूं अब यहां से मैं यह लो का स्टार्ट करती हूं चार फंदे बना चार फंदे बुनके ग्रीन से अब यह लोगे मैं दो बना लेती हूं एक और यह दो पहले मैं इसको टाइट कर दूँ अब एक फंदा भीच में ग्रीन फिर दो यहलोग अब एक फंदा भीच में ग्रीन फिर दो यहलोग एक दो दो यहलो फिर उसके बाद तीन ग्रीन बनेंगे बीच में एक दो तीन फिर इसके बाद फिर दो यहलोग एक और यह दो फिर एक ग्रीन फिर दो यहलोग एक दो फिर बीच में तीन ग्रीन बनेंगे एक दो तीन फिर इसके बाद दो यहलोग एक ग्रीन और दो यहलो यह देखिए अब इसके बाद हम यह एक फंदा ग्रीन कब बनेंगे पहले और फिर लास्ट के दो फंदे जो होते हैं उन्हें दो एक साथ बुल लेते हैं और एक गटा दो का एक बना देते हैं तो एक फंदा यहां से घट जाता है और अगला फंदा हम ऐसे उठा लेते हैं इसी के साथ यह पैटर्न डनना शुरू हो जाता है एक फंदा उठा लिया तो टोटल ठाइस फंदे हो गया अब हम राइट साइड पर आ गया राइट साइड पर भी इसी तरह एक दो अब इनको तीन बना लेते बीच वाले को तीन येलो है जो एक दो तीन और यह पांच फंदे ग्रीन के हो जाएंगे एक दो तीन चार और यह पांच फिर तीन फंदे येलो के एक दो तीन फिर पांच फंदे ग्रीन के एक दो तीन चार और यह पांच तीन फंदे येलो के एक दो तीन अब यह देखिए अब यह पांच फंदे हैं ये हम ग्रीन के बनाते हैं एक दो तीन अब लास्ट के दो फंदे हैं इन्हें दो का एक कर लेते हैं अब यहां तक जब हम बनाएंगे तो इसीωत यहां के दो secular को एक कर लेते हैं। अर। इसे और हुआ हम रॉंक साइट पर। दो फंदे यलो के बनाएंगे एक दो बीच में एक फंदा ग्रीन और फिर दोनों अगली दोनों यलो फिर तीन फंदे ग्रीन के एक, दो, तीन फिर इसी तरह दो फंदे यालो के एक ग्रीन, दो यालो तीन फंदे बीच में तीन फंदे बीच में ग्रीन बनेंगे एक दो तीन फिर दो फंदे येलो एक दो बीच का एक ग्रीन और फिर दो येलो फिर लास्ट के बंद ग्रीन एक बना के इनका दो का एक कर दूंगे लास्ट पर दो जब रह जाते हैं हम उन्हें घटा देते हैं दो का एक बना देते हैं और इसी साइट से हम एक बंदा उठा लेते हैं अब फिर मैं राइट साइड गया हूँ अब हम बीच है फिर तीन फंदे यह लोगे बना लेंगे दो तीन और पांच फंदे ग्रीन के हैं एक दो तीन चार पांच फिर तीन फंदे यह लोगे एक दो तीन फिर पांच फंदे ग्रीन एक दो तीन चार पांच फिर तीन फंदे यह लोगे एक दो तीन फंदे ग्रीन से बनेंगे एक दो तीन फंदे बनाने के बाद दो कर देंगे लास्ट के जो दो बसते हैं और एक फंदा इसी साइट से हम उठा लेते हैं अब फिर एक बारो हम यह दो इसी कलर से दो जैसे तीन बना है अब दो यालो एक ग्रीन दो यालो हैं एक दो चार बनाने के बाद फिर हमें दो यालो बनाने एक दो एक ग्रीन और दो यालो एक दो अब इसके बाद जो हम कलर चेंज करेंगे वाइट का यही आगे यही पैटन बनना है बिल्कुल एक बर इसको मैं पांच बोलूँगे बर पांच बनाने फिर तीन फिर पांच फिर तीन फिर पांच इस तरीके से पैटन में यह बनेंगे अभी मैं दिखाती हूं आपको एक दो एक दो एक दो और यह तीन एक दो बीच में ग्रीन और फिर दो एक दो लास्ट के दो एक साथ मूने एक घड़ गया अब इसके बाद हम यहाँ से एक फंदा उठा लेते हैं देखें यह देखिए यहlo कलर का पेटन पूरा हो गया एक बर पांच यह बर तीन एक बर पांच दो बर तीन यह पर पांच बस ही बनाने यही पूरेश ही थरीके से बनना है तो वाइट कलर का इधर से स्टार्ट हो जाएगा, यहां से, जैसे कि यहां बनाए हो है, यह देखे, यहां, फिर यैलो, फिर वाइट, फिर यैलो, तो मैं इसका इतना पोशन पूरा कम्प्लीट करके नीचे, यह पॉर्टम का, फिर मैं आपको दिखाती हूँ, यह इसी तरी कम्प्लीट करके मैं आपको फिर बताती हूँ, यहां तक, कम्प्लीट रहता है, इसके बाद यह फिर पलेन, ग्रीड बनेगा, यहां तक, तो मैं आपको एक बार दिखाऊँगी यह देखे यहां से यहां तक फंदे मैंने उठा ली है और यह दो फंदे और रह गया है और यहां भी एक फंदा रह गया है तो मैं यहां तक देखे कम्प्लीट करके आपको दिखाते हूं आप दो को एक साथ घटा देती हूं और यह लास्ट के दो थे जो मैंने एक दो का एक कर दिया अब इदर से फंदा यह उठा लेती हूं एक और फंदा इसका यह उठा लेती हूं अब इसको यहां से यहां तक मैं बुन के लाती हूं यहां से यहां तक बुन के दिखाती हूं आपको यह लास्ट के दो फंदे हैं इसे में एक कर देती हूं और यह वाले फंदे मैं इस सलाई पे ले लेती हूं इस तरीके से यह देखें इसको टार देती हूं पिन पे से उता कि यहां से में इन फंदों को बून लेती हूं इसको पहले मैं अब इन फंदों को में सिलाई पर ले लेती हूं और बून लेती हूं ऐसे और इनको सीधे बून लेती हूं यह साथ फंदे जो हमारे बॉर्डर के सीधे बूने जाएंगे अब इसको टर्ण करके राइट साइड से यहां से यहां तक में बून के लाती हूं यह देखें इस तरफ के फंदे जो थे मैंने पिन पे वह भी इस लाई पर ले लिए मैंने अब हमें इस तरफ से जो अब हमें टोटल फंदे जो हमारे पास है 28 बीच के थे और 28 यह 56 टोटल फंदे हैं तो हमें साथ फंदे बीच के घटाने हैं हमें साथ फंदे ओठाने हैं बाकि दर आदे इदर रख लंगे आदे इदर 6 बचेंगे साथ के बाद जो बचेंगे आदे इदर रखने 8 में घटाऊंगी पीच में से तो है है कि सारे छोने कि बुंटेर आ रहें बॉन्टम के एक new ले ले लेते हैं इसके बाद हमें पार्टिशन करना होता है आपड़े बीच के हमें रखने और बाकई जो बस्तें ही अज़ा कर लेते यह कड यह में चौह LOL का श्रूब 24 और यह 25 फंदे को मैं पहले इस आठ फंदों में मारकर लगा रहेती हूं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ इधर में मारकर लगा रहेती हूं ऐसे तो यह इस से आसानी हो जाएगी यह आठ फंदे हमें घटाने यह 25 फंदा है मेरा इस साइड का इसके साथ में आठ फंदों को जब पहला फंदा है इसको मिलाते हुए दो काई कर देती हूं अब यहां हमारे 7 फंदे रह गए और इससे टर्न कर लेती हूं इस वाले पाड को ही बुनना है इन फंदों को छोड़ देना भी यह बीचे आठ फंदे घटने हैं झाल इसके साथ साथ कियों एो बाद। यह नहाँ कियों आड है झाल क्टार दुनेंग उम पॉलिग थे वां में खाएं झाल को आपको बंग सक्टार में एसक्टार्ण है इस साथ बंदे सीधे बुने जाएंगे अब हम टर्न करतें से और यह चोबिस फंदों को बुनने के बाद 25 फंदे को साथ फंदों के पहले फंदे से घटा देते हैं दो कर देते हैं और यह हील का हिस्सा बनता जाएगा चोबिस और यह पत्चिसा फंदों के लिएगा तो इसको और इसको मिलाके दोनों को मिलाके दो का एक हो जाएगा तर्न कर लेती हो इनको बुन लेती हो इसी तरह यह आठ फंदे घटाने हैं तो मैं यह आठ फंदे घटाके आपको दिखाते हूं हील का पूरा पैटर्ण हील का पूरा यह पॉर्शन दो फंदे मैंने घटा दिये हैं और छे और घटाने हैं उसके बाद में आपको बताऊंगी क्या करना है इस सीधे बुने जाएंगे देखें हील के इस तरीके से यह दिखाई देगा यह दो फंदो बार मैंने फंदे घटा दियें अच्छे और फंदे घटाती हैं फिर मैं आपको दिखाती ही पूरा यह देखें है मैंने फंदे घटा लिया वह मैं गलती से आठ बोल गए थी बट इस साथ फंदे घटाने हैं इसमें तोड़े डार कलर है यह देखें साथ फंदे मैंने घटा दियां अब हम इसको इस तरीके से कर लेते हैं और दोनों फंदों को दोनों स्लाइओं के फंदे इस तरीके से घटाए जाते हैं आगने मैं कि पहले मैं दो फंदे कराओंगे एक स्लाइ एक स्लाइओ प्र कि एः इधर प्रन दोंगे एः इधर का बली है तिये तीन फंदे एक साथ घटेंगे, तीन का एक एक इसलाई का फंदा लिया, एक इसलाई का और यह तीन फंदे पूर्य फंदे इस तरीके से घटाते हुए इसको यहील का पोशन बंद हो जाएगा तो मैं इस सारे फंदे बंद करके आपको दिखाती हैं, यह तेकिए यह कम्प्लीट हो गया पूरा यह देखे इधर से यहील का पार्ट है यह देखे ऐसे इधर से यहासे ये क्वागता दोरिख सोफजिती साइस मान मला आपचे टके झांचे 7 प्रोफबन कि अगयों कर दोगा है कि अगयों कि अगयों कि अगयों दोगा है